बेटा आज हम आगे अलंकार पढ़ेंगे। अर्थालंकार। काव्य में जहाँ शब्दों के अर्थ के कारण चमत्कार उत्पन्न हो वहाँ अर्थालंकार होता है। अर्थालंकार के भेद उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, मानवीकरण अलंकार आपके पाठ्यक्रम में दिए गए हैं। उपमा अलंकार, जब किसी वस्तु या व्यक्ति की तुलना बहुत अधिक समानता के कारण किसी अन्य प्रसिद्ध वस्तु या व्यक्ति से की जाती है तब वहाँ उपमा अलंकार होता है। इसकी पहचान काव्य पंक्तियों में सा, से, सी, सम, सरिस, सदृश आदि शब्दों का प्रयोग पाया जाता है। उदाहरण, पीपर पात सरिस मन डोला, हरिपद कोमल कमल से, मखमल के झूल पड़े हाथी सा टीला, हाय फूल सी कोमल बच्ची हुई राख की थी डेरी। नेक्स्ट बेटा रूपक अलंकार, जहां प्रस्तुत अर्थात उपमेय और अप्रस्तुत अर्थात उपमान में बहुत अधिक समानता के कारण दोनों में भेद नहीं दिखाई देता और दोनों को एक ही समझ लिया जाता है। उपमा दिए जाने के योग्य अर्थात जिसकी किसी वस्तु से उपमा दी गई हो वह उपमेय कहलाता है और उपमान वह व्यक्ति या वस्तु जिससे उपमा दी जाए। ये इसलिए बेटा कि कुछ बच्चों को उपमेय और उपमान का अर्थ नहीं पता होता है, उनके लिए दिया गया है। जैसे चांद सा सुंदर मुख, यहाँ मुख उपमेय है और चांद उपमान है, मुख की उपमा चांद से दी गई है। उदाहरण देखिए, मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूँ, आए महंत वसंत, चरण कमल बंदो हरी राई, अंबर पनघट में डुबो रही तारा घट उषा नागरी। उत्प्रेक्षा अलंकार, उपमेय में उपमान की संभावना होने पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। उपमेय और उपमान में गुण धर्म की बहुत अधिक समानता के कारण दोनों में समान होने की संभावना की जाती है। इसकी पहचान जानो, जनहु, जनु, ज्यों, मानो, मनहु, मनु जैसे आदि शब्दों का प्रयोग काव्य पंक्तियों में पाया जाता है। उदाहरण देखिए, सिर फट गया उसका वही मानो अरुण रंग का घड़ा, पाहुन ज्यों आए हो गांव में शहर के, खिला हो ज्यों बिजली का फूल। मानवीकरण अलंकार, जहां जड़ पदार्थों पर मानवीय भावनाओं का आरोप हो वहां मानवीकरण अलंकार होता है। टिप्पणी, मानवीकरण अर्थात प्रकृति के निर्जीव पदार्थों को मानव के रूप में चित्रित करना, जैसे मेघ आए बड़े बंठन के संवर के। अन्य उदाहरण, बूढ़े पीपल ने आगे बढ़कर जुहार की, हैं कई पत्थर किनारे पी रहे चुपचाप पानी, पेड़ खड़े फैलाए बाहें। आगे है अतिशयोक्ति अलंकार। अतिशयोक्ति शब्द का अर्थ है ऐसा कथन जो बहुत बढ़ा चढ़ाकर कहा गया हो। ये दो शब्दों से मिलकर बना है, अतिशय और उक्ति। ठीक है, अतिशय का अर्थ ऐसा कथन जो बढ़ा चढ़ाकर कहा गया हो। परिभाषा, जब काव्य में प्रस्तुत अर्थात उपमेय का वर्णन बहुत बढ़ा चढ़ाकर किया गया हो, जैसे देख लो साकेत नगरी है यही, स्वर्ग से मिलने गगन को जा रही। हनुमान की पूंछ में लगना पाई आग, लंका सारी जल गई, गए निशाचर भाग। बेटा आज हम कक्षा दसवीं में पढ़ेंगे पद परिचय।